न्यूज वाइस जो हर खबर से आपको कराये रूबरू कि पार्टी वर्किंग कमेटी में हर्याना के नेताओं में मैं सबसे सीनियर हूँ लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं कि मैं पार्टी छोड़ कर चला जाऊँ सोनिय गांधी को कॉंग्रेस अद्यक्स की कमान सोंपे जाने पर कैप्टन यादव ने कहा कि राहुल गांधी के पत छोड़ने का दुख मुझे है लेकिन राहुल ही मोदी के खिलाफ खुलकर बोल रहे थे तसली इस बात की है कि सोनिय गांधी भी एक सुलजी हुई नेता है और उन्हें उमीद है कि आने वाले चुनाओं में उनके नितुर्तों का पार्टी को फायदा मिलेगा धारा 370 हटाने के सवाल पर उन्होंने कहा कि यह कोई राष्टवाद नहीं बलकि चुनाओं को देख वोट बटोरने के लिए लिया गया फैसला है अगर यही राष्टवाद है तो सरकार धारा 371 क्यों नहीं हटाती जो स परियादा हिन बताया विधान सबाच चुनाओ को लेकर उन्होंने कहा कि उन्होंने अपना जंसंपर का भियान तेज कर दिया है और गाउं से उन्हें भरपूर समर्थन भी मिल रहा है जहां तक चुनाओ लड़ने का सवाल है तो मेरी इच्छा है कि मेरा बेटा चिरंजी सब्सक्राइब रहा है तो राउल गांदी जी ने जो अस्तीफा दिया है मैं मानता हूं कि यह पार्टी के लिए कोई कि मैं समस्ता हूं कि उन्हें जिस तरीके से मेहनत से काम किया और लगन से काम कर रहे थे और वहीं एक ऐसे शक्स्ते जो मोदी जी के खिलाब जो है खुल के बोल रहे थे उनके पद छोड़ने से जो है हमें मुझी तो ब्रक्तिकर तोर पर बहुत दुख्या उने साथ काम कर कर देखा लेकिन जो है तसलीस बात की है कि सोन्य गांदी जी जो है वो सब को जाती है और आखिर कर जो है जो वर्किंग कमेटी के मेंबर्स हैं कि बात मानते वे सोन्य गांदी जो ये कारभार एज इंटेरियम प्रेजिट समाला है तो हमें उमीदे कि जो अभी हमारे आने चुनाव है इसमें हमें नेत्रश भी ठीक मिलेगा और मैं उमीद करता हूं कि आने वाले समय में राहूल गांदी जी पुने हमारे अर्जैश्मने ताकि जो है पार्टी में और और उर्जा बाइदा हो और साब फैसला लेने जारे है अठाना तारी को बड़ा फैसला क्या परतिक्रिय रहे जीज़ा बड़ाव की राजीती से कुछ नहीं होता उनको दो बार मुख्य मंत्री सोनय गांदी जी ने बनाया है उनको एक सचे सबाई की रूप में जो भी उनको काम दिया उनके बेटे रहे हैं वर्किंग अमेटी में स्पेशन इन्यमाइटी है और मैं स इस परतिक्रिय रूप में बड़ा चोटा कोई नहीं होता जिसको पार्टी का जो कार्डर है पार्टी के कार्डर को जिसको अध्यक्रत किया गया है उसके मतारी चलना चाहिए जो भी आजे सोनय गांदी को उसको मानूंगा और द्बाव की राधिती वह उनको चलती नहीं गांदी की इक तरीकिसे उनको वश्वास करना चाहिए जो है पेहले बीयुको बार मुख्य मंतरी बनाया है तो आज संदे क्यों हो रहा हो उनको संदे की बिल्कुल नहीं हो चाहिए विश्वास अगना चाहिए और उनको पुरा आपधस अथकार जो है जो कोड़ने को मान स तो आप जानते हैं चुनाव देखकर 370 आर्टिकल से या इनको राष्ट्रवाद की बात नहीं है तो यह किस प्रकार से हम बटोर सकते हैं कि वो उनको शुट नहीं करता है जो सूट करता है 370 आर्टिकल है हमने उसका ठाय ठीक है और मैं उसको सभी मानता हूं 35 को भी मानता हूं कि आप चुनाव से पहले तुम करते हैं थागि उसको आपको राजीतिक लाब मिल सकें इससे पहले जो है बालगोट का जो भामला हुआ वह भी चुनाव से पहले कि अलोग सोगाव से दास्टवाद की बात करी जिस ताइम प्रदान मंत्री जी एक चीते के साथ जो है अपना डिस्कवरी चैनल के उपर शूटिक कर रहे थे क्या यह राष्टवाद मेरा प्रशन है वीजिए प्रिकलोविश का जवाब ने ऐसा है जो पिछली बार 2014 है उससे बैटर रस्मांज था लोग इमानते हैं कि मैंने तो मैंने लोगों से यह का किवल सब्सक्राइब रहने से बात पती विवक्ष में तो मजबूत होना चाहिए कि परणाम क्या होंगे तीन तू सब्सक्राइब वह आपको महीने दो महीने बार पता ल है नागलेंड के लोग यहां हमारे लोग वहां जमी जाए कि उन ले सकते हैं और जो कल जो है भुक्ष मंतर जी ने क्ला कि हम तिश्मीरी बहु लेगी आ जाएंगे यह उनके मैं समस्ता हूं कि मर्यादा में रहकर कोई व्यक्तियों को बात ठेंग चाहिए इस परकार की बा ज़े लेकिन अगर पार्टी और कारे करता चाहिए कि मैं रनौ तो पार्टी के जो अदेश्या उस अर्माथे बहे जाता हूं कि मैं नौ अलकों में परचार करूं, नौ हलकों में यह सीट आएंगे जो पार्टी का अदेश होगा उसकों तर भी काम करना पड़े में नोगो झाल झाल झाल